पहाड़ों पर एक बार फिर शुरू हुई जोरदार बर्फबारी ने लोगों की मुश्किलें बढ़ा दी है। पहाड़ी राज्यों के कई इलाकों में तो इतनी बर्फ गिरी कि हर तरफ सफेद चादर ही बिछ गई।
जिनमें Himachal Pradesh के कई हिस्से शामिल थे। राजधानी Shimla की तस्वीर तो ऐसी नजर आई मानो किसी ने पूरे शहर को सफेद रंग से रंग दिया हो।
पहाड़ों की रानी Shimla में लगातार जो है बर्फबारी का दौर जारी है। यहाँ पर बीती रात से ही बर्फबारी हो रही है।
कुछ जगहों पर तो हालात ऐसे हो गए कि बर्फ ने लोगों का जीना मुहाल कर दिया। सड़कों पर इसने ऐसा कब्जा जमाया कि उन पर से बर्फ हटाने के लिए खुदाई करने वाली मशीन की मदद लेनी पड़ी और पैदल चलने वालों की तो शामत ही आ गई। बताया गया कि रात भर बर्फ गिरने के बाद ऐसे हालात बने।
मैं सुबह छः बजे उठा हूँ और मैं अपनी बालकनी के बाहर देखता हूँ सब सफ़ेद हो रखा है।
कमोबेश ऐसी ही तस्वीरें himachal के एक और टूरिस्ट स्पॉट यानी मनाली से भी सामने आई। वहां तो शहर की तरफ जाने वाले रास्तों पर इतनी फिसलन हो गई कि लोगों का वहां तक पहुंचना मुश्किल हो गया और कुछ जगहों पर तो इसने गाड़ियों के पहिए जाम कर दिए। घर हो, बाजार हो या फिर पेड़ पौधे, सबको इसने अपने आगोश में ले लिया, जिससे वहां लोगों को खासी परेशानी उठानी पड़ी।
और ये परेशानियां सिर्फ Shimla या मनाली के लोगों को नहीं हुई, बल्कि पूरे Himachal Pradesh का यही हाल नजर आया। सिरमौर में तो बर्फ ने मानो लोगों की जिंदगी पर कर्फ्यू लगा दिया हो।
जहां लोगों के लिए पीने का पानी जुटाना तक मुश्किल हो गया, वहां इसके लिए लोग बर्फ को पिघलाते दिखाई दिए। दूसरी सड़क पर खड़ी गाड़ियों पर ऐसा लगा मानो किसी ने सफेद चादर बिछा दी हो, वो पूरी तरह बर्फ से ढक गई। सड़कों पर तीन फीट तक बर्फ जमा दिखाई दी।
सड़कें है वो बंद पड़ी है, बिजली का कोई प्रावधान नहीं है, पानी की कोई सुविधा नहीं है।
तो वहीं पड़ोसी राज्य जम्मू कश्मीर में तो बर्फ की वजह से तापमान ने ऐसा गोता लगाया कि लोगों की दिक्कतें कई गुना बढ़ गई। डोडा में रुक रुक कर होती बारिश और सर्दीली हवाओं ने परेशानियों में इजाफा कर दिया। कई इलाके तो बर्फ से पूरी तरह पटे नजर आए, जहां जल्द राहत मिलने की उम्मीद भी नहीं दिखाई दी।
सौ बात की एक बात यह कि पहाड़ी राज्यों में हुई बर्फबारी ने मैदानी इलाकों में भी ठंड बढ़ा दी और इससे जल्द निजात मिलते भी नहीं दिख रही। मौसम विभाग ने अगले 24 घंटों के लिए मैदानी हिस्सों में बारिश का येलो अलर्ट जारी किया है, तो वहीं पहाड़ी इलाकों में भारी बर्फबारी का ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया, जिसकी वजह से अगले दो से तीन दिन तक लोगों की परेशानियां और बढ़ सकती हैं।